चीन के 59 ऐप्स को बैन करने के फैसले पर भारत को अमेरिका का साथ मिला है। अमेरिका ने भारत की इस कार्रवाई की सराहना की है। अमेरिकी विदेश मंत्री माइक पोम्पियो ने कहा है कि ये कदम भारत की संप्रभुता, अखंडता और राष्ट्रीय सुरक्षा को बढ़ावा देगा। आपको बता दें कि भारत और चीन के बीच इस वक्त तनाव चरम पर है। गलवान घाटी में चीन की करतूत के बाद भारत उसे सबक सिखाने में जुट गया है। सरकार उसे आर्थिक मोर्चे पर चोट पहुंचा रही है। इसी के तहत सोमवार को मोदी सरकार ने चीन के 59 ऐप्स को बैन करने का फैसला लिया था। इसमें TikTok, SHAREit, Helo, UC browser और वीचैट जैसे कई ऐप शामिल हैं। अमेरिका के विदेश मंत्री ने कहा है कि हम मोबाइल ऐप्स पर बैन लगाने के भारत के कदम का स्वागत करते हैं। माइक पोम्पियो ने कहा कि इन ऐप्स को चीन की कम्युनिस्ट पार्टी के सर्विलांस का अंग माना जाता रहा है। दुनिया को कोरोना वायरस जैसी महामारी देने वाला चीन हर ओर घिरा हुआ है। कोरोना वायरस को लेकर एक ओर जहां वो अमेरिका के निशाने पर है, तो वहीं LAC पर भारत उसकी हर हरकत का मुंह तोड़ जवाब दे रहा है। इसके अलावा साउथ चाइना सी में उसका जापान से तनाव चल रहा है। LAC पर चीन के साथ तनाव को देखते हुए अमेरिका भारत के साथ खड़ा है। गलवान घाटी में शहीद हुए भारत के 20 सैनिकों को अमेरिका ने श्रद्धांजलि भी दी है। अमेरिका की ओर से बयान भी आ चुका है कि वह मामले पर नजर बनाए हुए हैं। उधर बौखलाए चीन की पूरी कोशिश है कि भारत किसी भी सूरत में अमेरिका से हाथ ना मिलाए। चीन को अच्छी तरह मालूम है कि भारत और अमेरिका साथ आए तो दक्षिण एशिया और हिंद प्रशांत क्षेत्र में वो बुरी तरह घिर जाएगा। भारत अमेरिका की दोस्ती में दरार डालने की बेचैनी में चीन के सरकारी मुख्य पत्र ने कई बार ऐसा लेख लिखा है जिसकी वजह से भारत और अमेरिका में थोड़ी सी तकरार देखी गई है, लेकिन भारत और अमेरिका के बीच अच्छे रिश्ते हमेशा से बने हुए हैं।